Hare Krishna. Balaram purnima की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। परम पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण सभी अवतारों के स्रोत हैं और उनका परम विस्तार है श्री बलराम जी। श्रावण मास की पूर्णिमा को बलराम जी के आविर्भाव दिवस के फल स्वरूप बलराम पूर्णिमा का उत्सव मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण को प्राप्त करने का सबसे सरल तरीका है उनकी भक्तिमय सेवा, जिसकी शिक्षा हमें बलराम जी की कृपा से एक प्रामाणिक गुरु का आश्रय लेने से ही प्राप्त होती है। भक्तिमय सेवा अर्थात भक्ति और भगवान की सेवा में लगे रहने का आशीर्वाद हमें सबसे पहले मांगना चाहिए श्री गुरु से, गुरु परंपरा से और आदि गुरु से, जो है बलराम जी। और ये बलराम जी देवकी मैया के सातवें पुत्र हैं, जिनके तुरंत बाद भगवान श्री कृष्ण आते हैं। ये बलराम गुरु तत्व है। तो समझने का तत्व ये कि देवकी मैया को भगवान की प्राप्ति तब तक नहीं हुई जब तक उनके जीवन में बलराम जी नहीं आए। ऐसे ही हमारे आपके जीवन में भी श्री कृष्ण भगवान तब तक नहीं आएंगे जब तक श्री बलराम जी का जन्म नहीं होगा, यानी जब तक कोई गुरु नहीं आएंगे। तथा इनका नाम बलराम इसलिए है क्योंकि ये सभी बलों के स्रोत हैं, बल देते हैं। खाने पीने वाला शरीर का बल तो है ही, भजन का बल, गुरु की आज्ञा का पालन कर सके वो आध्यात्मिक बल, शक्ति, क्षमता, गुरु के सानिध्य में रह सके वो बल हमें बलराम जी से ही मिलता है। वह एक और सुंदर नाम हलधर, क्योंकि ये हल धारण करते हैं। इसका एक महत्व ये कि वे कृषि को प्रधानता दे रहे हैं। दूसरा महत्व आदि गुरु के रूप में, जब वे हल को धारण कर रहे हैं तो ये सिखला रहे हैं कि जैसे हल चलाकर भूमि को फसल के योग्य बनाया जाता है, उसी भांति गुरु भी शिष्य के हृदय को शिक्षा, आदेश व मार्गदर्शन के हल से इस योग्य बना देते हैं कि इच्छुक साधक के हृदय में भक्ति लता रूपी बेल निकले, वह सीधे श्री कृष्ण के चरणों में आश्रय ले। वह इस हल का एक और अर्थ आचार्यगण ये भी कहते हैं कि इन हलधर के पास हमारी सारी समस्याओं के हल हैं, समाधान है। तथा श्री बलराम जी स्वयं पांचों रसों में भगवान की सेवा करते हैं, उन्हें प्रसन्न करते हैं। और ये बलराम जी आदि गुरु हैं, अर्थात सभी गुरुओं के स्रोत हैं। वह आदि गुरु के रूप में वे सिखाते हैं कि कैसे भगवान की सेवा करनी चाहिए, इस विषय में आदेश देते हैं, उपदेश भी देते हैं। अतः जीवन में यदि कोई भी समस्या हो तो बिना संकोच आश्रय ले हलधर श्री बलराम जी का। तो इसलिए श्रावण मास की पूर्णिमा पर यानी बलराम पूर्णिमा के पवित्र दिवस पर भगवान के प्रथम विस्तार आदि गुरु श्री बलराम जी का आश्रय लें, जो हमारी हर समस्या को हल कर सर्वोच्च आध्यात्मिक बल हमें प्रदान कर सकते हैं, जिससे भगवान की सेवा कर हम उन्हें प्रसन्न कर सके, जो इस मानव जीवन की सर्वोच्च सिद्धि है। धन्यवाद। Hare Krishna.